हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग इस पुस्तक के कृषि एवं खाद्य प्रबंधन के विभिन्न प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके नोट्स को पढ़ेंगे। भारत जैसे विकासशील देश का आर्थिक परिवर्तन मुख्यतः इसकी कृषि एवं सहायता सॉरी सहायक क्षेत्रों के निष्पादन पर निर्भर करता है। यह क्षेत्र ग्रामीण आजीविका, रोजगार एवं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। भारत में यह आजीविका का सबसे बड़ा साधन है। रोजगार अवसरों के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर रहने वाली भारतीय जनसंख्या का अनुपात अन्य क्षेत्रों की तुलना में सबसे ज़्यादा है। अधिकतम 70 प्रतिशत ग्रामीण जनता अपनी आजीविका के लिए मुख्यतः कृषि पर निर्भर रहती है। इसमें बेरासी प्रतिशत किसान लघु एवं सीमांत हैं। विकास में समावेशिता का उद्देश्य ग्रामीण विकास पर बल देते हुए प्राप्त करना होगा, जहां कृषि इसे बेहतर रूप में कर सकती है। सरकार का मुख्य उद्देश्य किसानों की आय को दोगुना करना है। आय सहायक स्कीम, फसल बीमा, जल संरक्षण, अपशिष्ट प्रबंधन तकनीकों से लेकर कृषि विपणन सुधारों जैसे अनेक उपाय किए जा सक रहे हैं। अगला पॉइंट है, देश में मौजूदा कीमतों पर सकल संवर्धित मूल्य में कृषि एवं सहायक क्षेत्रों का हिस्सा वर्ष 2014-15 के 18.2 प्रतिशत से गिरकर वर्ष 2019-20 में 16.5 प्रतिशत हो गया है। देश के कुल जीविका सॉरी जीवीए में कृषि एवं सहायक क्षेत्रों का हिस्सा गैर कृषि क्षेत्रों के अपेक्षाकृत उच्च विकास प्राप्ति के कारण गिर रहा है। यह विकास प्रक्रिया की प्राकृतिक उपलब्धि है जो अर्थव्यवस्था में होने वाले संरचनात्मक परिवर्तनों के फलस्वरूप गैर कृषि क्षेत्र में होने वाली त्वरित वृद्धि को बढ़ावा देती है। अब आगे है नेक्स्ट पॉइंट, कृषि एवं सहायक क्षेत्रों की जीवीए के प्रदर्शन में उतार चढ़ाव देखे गए हैं। कृषि, वानिकी एवं मत्स्य पालन क्षेत्र से वर्ष 2011-12 अस्थिर कीमतों पर वर्ष 2019-20 के जीवीए में वर्ष 2018-19 के दो दशमलव नौ सॉरी दो दशमलव नौ प्रतिशत की तुलना में दो दशमलव आठ प्रतिशत वृद्धि का अनुमान है। अब आगे अगला पॉइंट है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि अर्थात पीएम किसान सम्मान निधि योजना, जिसके बारे में आप लोगों ने अवश्य सुना होगा। पीएम किसान भारत सरकार की 100% निधियन वाली केंद्रीय क्षेत्र की स्कीम है। यह स्कीम 1 दिसंबर 2018 से प्रभावी है।
तथा इसमें सभी किसान शामिल हैं। स्कीम के अंतर्गत देश के सभी किसान परिवारों की आय में प्रत्येक चार महीने के अंतराल पर दो हज़ार रुपये तीन बराबर किस्तों में प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये की सहायता दी जा रही है। अगला पॉइंट है, कृषि विद्युत एवं कृषि की उपज के बीच रेखीय संबंध होता है तथा सरकार ने कृषि विद्युत को दो दशमलव जीरो दो किलोवाट प्रति हेक्टेयर से बढ़ाकर वर्ष 2030 के अंत तक चार किलोवाट प्रति हेक्टेयर करने का निर्णय लिया है ताकि खाद्यान्न की बढ़ती मांग को पूरा किया जा सके। भारतीय ट्रैक्टर उद्योग संसार का सबसे बड़ा उद्योग है जो कुल वैश्विक उत्पादन का एक तिहाई है। पिछले चार दशकों में ट्रैक्टर उद्योग में दस प्रतिशत की वार्षिक चक्रवृद्धि दर में से वृद्धि हुई है। विभिन्न सरकारी एजेंसियों द्वारा दिए गए प्रोत्साहन के कारण भारत में खेती मशीनरीकरण बाजार में वर्ष 2016-18 के दौरान सात दशमलव पाँच तीन प्रतिशत की सी ए जी आर से वृद्धि दर्ज की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है, देश में खेती मशीनीकरण क्षेत्र की समावेशी प्रगति की आवश्यकता को देखते हुए वर्ष 2014 से 15 में मशीनीकरण संबंधी सब मिशन ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन प्रबंध प्रारंभ किया गया है। इस योजना के अंतर्गत कृषि मशीनीकरण का प्रशिक्षण एवं प्रदर्शन करने के लिए राज्य सरकारों को वित्तीय सहायता दी जाती है। अब आइए चलते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है, भारत में समग्र खेती मशीनीकरण अमेरिका पंचानवे प्रतिशत, ब्राजील पचहत्तर प्रतिशत एवं चीन संतावन प्रतिशत की तुलना में निम्न 40 से 45 प्रतिशत रहा है। भारत के ट्रैक्टर उत्पादन के महत्वपूर्ण हिस्से का भी निर्यात किया जाता है। औसत रूप में भारत हर वर्ष उनासी हजार ट्रैक्टरों का निर्यात करता है। इसके मुख्य बाजार अफ्रीका देश एवं एशियन देश हैं, जिनकी समान मृदा एवं कृषि जलवायु स्थितियां हैं। अगला पॉइंट है, नाबार्ड के अध्ययन में यह पाया गया है कि छोटी जोतों विद्युत अभिगम, उधार लागत एवं प्रक्रिया अभिमित बाजार एवं निम्न जागरूकता के कारण परिचालन की किफ़ायत भारत में कृषि कम मशीनीकरण की निम्न दर के महत्वपूर्ण कारण है। अगला पॉइंट है, जल आपूर्ति श्रृंखला अर्थात जल स्रोत विवरण नेटवर्क एवं कृषि स्तरीय अनुप्रयोग में अंतिम समाधान प्रदान करने के लिए हर खेत को पानी के ध्येय के साथ प्रधानमंत्री कृषि योजना 1 जुलाई 2015 को आरंभ किया गया था। अगला पॉइंट है, वर्ष 2019-20 के कृषि ऋण प्रवाह लक्ष्य तेरह लाख पचास हजार करोड़ रुपए निर्धारित किया गया है तथा दिसंबर सॉरी तीस नवंबर 2019 तक नौ करोड़ सात लाख आठ हजार चार सौ तैंतालीस दशमलव तीन सात करोड़ रुपये का संवितरण हो चुका है। भारत में कृषि उधार का क्षेत्रीय वितरण अत्यंत विषम है। यह देखा जाता है कि पूर्वोत्तर पहाड़ी एवं पूर्वी राज्यों में ऋण निम्न है। कुल कृषि ऋण संवर्त सॉरी संवितरण में पूर्वोत्तर राज्यों का हिस्सा एक प्रतिशत से भी कम है। अब अगला पॉइंट है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में देख देश में सकल फसली क्षेत्र के मौजूदा तेईस प्रतिशत क्षेत्र से बढ़ाकर पचास प्रतिशत क्षेत्र की कल्पना की गई है। वर्ष 2016 से 17 के लिए जीसीए का लक्ष्य 30 प्रतिशत है। वर्ष 2017 से 18 के दौरान दो बड़े राज्यों नामतर महाराष्ट्र एवं उत्तर प्रदेश में एवं वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में राजस्थान एवं मध्य प्रदेश में ऋण माफी योजना की घोषणा के कारण लक्ष्य प्राप्त नहीं हुए। किसानों की सहायता करने के लिए वर्ष 2017 में प्रत्यक्ष लाभ अंतरण प्रारंभ किया गया ताकि किसान दावों की को सीधे अपने बैंक खातों में प्राप्त कर सके, जिनका पंजीकरण अनिवार्य आधार संख्या के माध्यम से हुआ है। आगे है, कृषि उत्पादों के वैश्विक व्यापार में भारत अग्रणी स्थिति में है, किंतु विश्व कृषि व्यापार में उसका लगभग दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत का योगदान है। भारतीय कृषि निर्यात के मुख्य भागीदारों में संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब, ईरान, नेपाल और बांग्लादेश आते हैं। उल्लेखनीय बात यह है कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से आर्थिक सुधारों की शुरुआत से भारत कृषि उत्पादों के निर्यात को निरंतर बनाए हुए हैं, जिसने निर्यात के लिए दो दशमलव सात लाख करोड़ रुपए के आंकड़े को प्राप्त कर लिया है तथा वर्ष दो हज़ार अठारह से उन्नीस में एक दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए का आयात किया है। अब आइए चलते हैं अगले अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है कृषि के साथ पशुपालन, डेयरी उद्योग एवं मत्स्य पालन मानव जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग बना हुआ है। आगे है पशुधन संबंधी आय लाखों ग्रामीण परिवारों के लिए आय का दूसरा महत्वपूर्ण स्रोत बन गया है और किसानों की आय को दोगुना करने के लक्ष्य को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पिछले पाँच वर्षों के दौरान पशुधन क्षेत्र सात दशमलव नौ प्रतिशत के सी ए जी आर से बढ़ रहा है।
सरकार ने पाँच वर्षों 2019 से 24 से तेरह हज़ार तीन सौ तैंतालीस करोड़ के वित्तीय परिव्यय के साथ खुर एवं मुख रोग और ब्रुसेलोसिस के नियंत्रण के लिए नई केंद्रीय योजना राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम लॉन्च की। यह योजना वर्ष 2025 तक टीकाकरण के साथ एफएमडी पर पूर्ण नियंत्रण और वर्ष 2030 तक संभावित रूप से समाप्त करने की परिकल्पना करती है। इसके परिणाम स्वरूप घरेलू उत्पादन और दुग्ध एवं पशु उत्पादों के निर्यात में वृद्धि होगी। अब आइए चलते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है, भारत विश्व में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक देश बना हुआ है। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में देश में दूध का उत्पादन एक सौ सैंतालीस सॉरी एक सौ सतासी दशमलव सात मिलियन टन था और पिछले वर्ष की तुलना में छः दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर दर्ज की गई है। अगला पॉइंट है, वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान दूध की प्राप्ति सॉरी दूध की प्रति व्यक्ति उपलब्धता तीन सौ चौरानवे ग्राम के स्तर पर पहुँच गई है। देश में अंडा उत्पादन जो वर्ष 2017 से 18 में पंचानवे हज़ार दो सौ सत्रह मिलियन था, वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में बढ़कर एक लाख तीन हज़ार तीन सौ अठारह मिलियन हो गया। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान समुद्री उत्पाद का निर्यात तेरह लाख बिरानवे हज़ार पाँच सौ उनसठ मिलियन सॉरी मीट्रिक टन था और इसका मूल्य छियालीस हज़ार पाँच सौ नवासी करोड़ रुपये था। यूएसए और दक्षिण पूर्व एशिया क्रमशः चौंतीस दशमलव आठ एक प्रतिशत और बाईस दशमलव छः सात प्रतिशत की हिस्सेदारी के साथ भारत के समुद्री भोजन उत्पाद के प्रमुख निर्यात बाजार हैं। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान देश में कुल मछली उत्पादन तेरह दशमलव चार दो मिलियन मीट्रिक टन था। इसमें समुद्री मछली उत्पादन का योगदान तीन दशमलव सात एक मिलियन टन और अंतर्देशीय मछली उत्पादन का योगदान नौ दशमलव सात एक मिलियन मीट्रिक टन था। आगे है खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र में वृद्धि से कृषि मूल्य चेन में प्रबल संबंध रखने वाले भागीदारों के लिए अवसर सृजित होने की संभावना है। वर्ष 2017 से 18 में समाप्त होने वाले पिछले छह वर्षों के दौरान खाद्य प्रसंस्करण उद्योग क्षेत्र में लगभग पाँच दशमलव छः प्रतिशत की औसत वार्षिक दर से वृद्धि हुई है। इस क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह की तुलना में वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह में निर्यात और कृषि क्षेत्रों में क्रमशः जीएवी का प्रतिशत आठ दशमलव आठ तीन प्रतिशत और दस दशमलव छः छः प्रतिशत तक बना रहा।
आगे है एनएसएसओ के तिहत्तरवें दौर के अनुसार गैर पंजीकृत खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र इक्यावन दशमलव एक एक लाख कामगारों को रोजगार प्राप्त करने में सहायक प्रदान करता है और गैर पंजीकृत विनिर्माण क्षेत्र में यह चौदह दशमलव एक आठ प्रतिशत रोजगार उपलब्ध करवाता है। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों का मूल्य पैंतीस दशमलव तीन जीरो मिलियन अमेरिकी डॉलर था। यह भारत के कुल निर्यात का लगभग दस दशमलव सात जीरो प्रतिशत है। वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस के दौरान प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों के आयात का मूल्य उन्नीस दशमलव तीन दो बिलियन अमेरिकी डॉलर था, जो भारत के कुल आयात का तीन दशमलव सात छः प्रतिशत है। अब आइए चलते हैं इसके प्रश्न कोश को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, भारत में पिछले पाँच वर्षों में खरीफ की फसलों की खेती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका सही उत्तर है ए अर्थात एक और तीन। तो आइए जानते हैं एक और तीन में क्या लिखा हुआ है। तो एक में है धान की खेती के अंतर्गत क्षेत्र अधिकतम है, वहीं तीन है कपास की खेती का क्षेत्र गन्ने की खेती के क्षेत्र की तुलना में अधिक है। फसल क्षेत्र संबंधी नवीनतम उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार विगत पाँच वर्षों में खरीफ की फसलों की खेती के संदर्भ में धान की खेती के अंतर्गत दो हज़ार अठारह उन्नीस में कुल क्षेत्र तैंतालीस दशमलव आठ मिलियन हेक्टेयर रहा है, जो कि किसी भी अन्य कृषि फसल की तुलना में अधिक है। वहीं दो हज़ार अठारह उन्नीस में ज्वार की खेती के तहत कुल क्षेत्र तीन दशमलव आठ मिलियन हैट्रिक टन ही है, जबकि तिलहनों की खेती के अंतर्गत कुल क्षेत्र पच्चीस दशमलव पाँच मिलियन हैट्रिक है। कपास की खेती के अंतर्गत इसी आकलन में कुल क्षेत्र बारह दशमलव सात मिलियन हेक्टेयर है, जबकि गन्ने के अंतर्गत क्षेत्र पाँच दशमलव एक मिलियन हेक्टेयर ही है। उपयुक्त तीनों कथनों के संदर्भ में विगत पाँच वर्षों में कमोबेश यही प्रवृत्ति रही है। गन्ने की खेती के अंतर्गत क्षेत्र वर्ष 2014 से 15 एवं 2015-16 में पाँच दशमलव एक मिलियन हेक्टेयर एवं चार दशमलव नौ मिलियन हेक्टेयर रहा, जबकि 2016 से 17 में चार दशमलव चार मिलियन हेक्टेयर तथा 2017 से 18 एवं 2018 से 19 में क्रमशः चार दशमलव सात और पाँच दशमलव एक मिलियन हेक्टेयर रहा है। इस प्रकार स्पष्ट है कि प्रश्नगत कथनों में केवल कथन एक एवं तीन ही सही है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि बाजार स्कीम को क्रियान्वित करने का या के क्या लाभ है? तो इसका उत्तर है सी अर्थात एक और दो। तो पहला है, यह कृषि वस्तुओं के लिए सर्वभारतीय इलेक्ट्रॉनिक व्यापार पोर्टल है और दो में है, यह कृषकों के लिए राष्ट्रीय व्यापी बाजार सुलभ कराता है, जिसमें उनके उत्पाद की गुणवत्ता के अनुरूप कीमत मिलती है। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। राष्ट्रीय कृषि बाजार योजना किसानों को उनकी उपज का बेहतर मूल्य दिलाने तथा कृषि हिस्सों के पारदर्शी व्यापार को सुनिश्चित करने हेतु बनाई गई है। इसके इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल अर्थात ई नाम का शुभारंभ 14 अप्रैल 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया। यह एक अखिल भारतीय इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग पोर्टल है जो नव निवर्तमान कृषि उपज विपणन समितियों को एकीकृत कर कृषि जिसों हेतु एकीकृत राष्ट्रीय बाजार का सृजन करता है। इलेक्ट्रॉनिक व्यापार होने के कारण किसानों को उनकी उपज की गुणवत्ता के अनुरूप प्रतिस्पर्धा मूल्य प्राप्त होता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो है, राष्ट्रव्यापी मृदा स्वास्थ्य कार्ड स्कीम का उद्देश्य क्या है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात केवल तीन। तो बी तीन में क्या है? तो तीन में है कृषि भूमि में उर्वरकों के अति उपयोगी को अति उपयोग को रोकना। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। राष्ट्रीय मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ 19 फरवरी 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा राजस्थान के सूरतगढ़ से स्वास्थ्य धरा खेत हरा नारे के साथ किया गया था। इसका उद्देश्य किसानों को उनकी भूमि की गुणवत्ता के विषय में जागरूक कर उन्हें उर्वरकों के अति प्रयोग से रोकना तथा कृषि को अधिक उत्पादक, धारणीय तथा पर्यावरण के प्रति लोचशील बनाना है। शेष विकल्पों से इसका प्रत्यक्ष संबंध नहीं है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक नीतियों के उदारीकरण के बाद घटित हुआ है? तो इसका सही उत्तर है बी अर्थात दो, तीन और चार। तो दो में है विश्व व्यापार में भारत के निर्यात का अंश बढ़ गया, वहीं तीन है एफडीआई का अंतर्वाह बढ़ गया और चार में है भारत का विदेशी विनिमय भंडार बृहद रूप से बढ़ गया है। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को देखते हैं। विश्व विकास संकेतक के अनुसार भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का अंश वर्ष दो हज़ार में तेईस प्रतिशत था, जबकि वर्ष 2015 में यह घटकर सत्रह प्रतिशत रह गया। आर्थिक समीक्षा 2015 से सोलह के अनुसार वर्ष 2014 में विश्व निर्यात में भारत की हिस्सेदारी एक दशमलव सात प्रतिशत थी, जबकि वर्ष 1990 और 2000 में यह क्रमशः जीरो दशमलव पाँच एवं जीरो दशमलव सात प्रतिशत ही थी। अतः कथन दो सत्य है। आर्थिक समीक्षा 2015-16 के अनुसार भारत का निवल एफडीआई वर्ष 2014-15 में इकतीस हज़ार दो सौ इक्यावन मिलियन डॉलर था, जबकि वर्ष 2000 से 2001 में यह मात्र तीन हज़ार दो सौ बहत्तर मिलियन डॉलर था। अतः कथन तीन सत्य है। भारत का विदेशी विनिमय भंडार वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से बिरानवे में सॉरी नौ हज़ार दो सौ बीस मिलियन डॉलर था, जो वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में बढ़कर बत्तीस हज़ार छः सौ उनचास मिलियन डॉलर हो गया। अतः कथन चार भी सत्य है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? तो इसका उत्तर है सी, अर्थात मत्स्य पालन। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। भारत में नीली क्रांति मत्स्य पालन से संबंधित है। कृषि एवं संबंध क्षेत्र में संबंधित अन्य क्रांतियां निम्नलिखित हैं। हरित क्रांति खाद्य उत्पादन से संबंधित है, वहीं श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित है, वहीं पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से संबंधित है और लाल क्रांति मांस या टमाटर उत्पादन से संबंधित है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, सूरज धारा योजना संबंधित है किससे? तो इसका उत्तर है बी, अर्थात बीज अदला बदली से। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर, सॉरी इसके विस्तार को देखते हैं। तो किसान कल्याण एवं कृषि विकास विभाग मध्य प्रदेश सरकार द्वारा संचालित सूरज धारा योजना बीज अदला बदली से संबंधित है। इस योजना के तहत अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लघु एवं सीमांत कृषकों को एक हेक्टेयर के लिए दलहनी एवं तिलहनी फसलों की बीज अदला बदली हेतु अनुदान दिया जाता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन भारत में सहकारी कृषि के विचार का समर्थक नहीं था? तो इसका उत्तर है सी, चरण सिंह। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। चौधरी चरण सिंह ने नेहरू के सोवियत शैली से आर्थिक विकास का विरोध किया। चौधरी चरण सिंह का विचार था कि सहकारी फर्म भारत में सफल नहीं हो सकते, अतः चरण सिंह को भारत में सहकारी कृषि का समर्थक नहीं माना जाता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में भूमि सुधार का हिस्सा नहीं है? तो इसका उत्तर है डी, बहुफसली ये योजना। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। भारत में आज़ादी के समय एक ऐसी कृषि व्यवस्था मौजूद थी जिसमें भूमि का स्वामित्व कुछ हाथों में केंद्रित था। अतः देश को समृद्ध बनाने हेतु भूमि सुधार को अति आवश्यक माना गया है तथा इस हेतु जमींदारी प्रथा का उन्मूलन, भूमि जोतों की अधिकतम सीमा का निर्धारण एवं काश्तकारी सुधार के कार्यक्रम अपनाए गए हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा उपाय कृषि संरचना को कृषि विकास के लिए प्रेरक बनाने हेतु अपनाया गया है? तो इसका उत्तर है डी, अर्थात उपरोक्त सभी, अर्थात मध्यस्थों की समाप्ति, बी भूधृति सुधार और सी है जोतों की हदबंदी। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत में पट्टेदारी सुधार के उपायों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो इसका उत्तर है डी, अर्थात एक दो तीन, अर्थात लगान का विनियमन, वहीं बी है दो है अवधि की सुरक्षा और तीन है पट्टेदारी पर स्वामित्व की घोषणा। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत में सीमांत जोत का आकार है क्या? तो इसका उत्तर है डी, एक हेक्टेयर से कम। कृषि संगणना 2015-16 के अनुसार भारत में सीमांत जोत का आकार एक हेक्टेयर से कम है। अर्ध जोतों का आकार एक से दो हेक्टेयर, अर्ध मध्यम जोतों का आकार दो से चार हेक्टेयर, मध्यम जोतों का आकार चार से दस हेक्टेयर तथा वृहद जोतों का आकार दस हेक्टेयर या इससे अधिक होता है। भारत में सकल जोतों में अड़सठ दशमलव चार पाँच प्रतिशत सीमांत जोतों, सत्तर दशमलव छः दो प्रतिशत लघु जोते, नौ दशमलव पाँच छः प्रतिशत अर्ध मध्यम जोते, तीन दशमलव आठ प्रतिशत मध्यम जोते तथा एक प्रतिशत से भी कम वृहद जोते हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, गेहूं की सिंचाई हेतु अति क्रांतिक अवस्था है कौन सी? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात ताज निकलने की अवस्था। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। ताज निकलने की अवस्था गेहूं की सिंचाई हेतु अति क्रांतिक अवस्था होती है। यदि किसी किसान को एक सिंचाई की सुविधा उपलब्ध हो तो उसे इसी अवस्था में सिंचाई करने की सलाह दी जाती है। विकल्प में दी गई अन्य अवस्थाएं भी सिंचाई की क्रांतिक अवस्था से संबंधित है, परंतु इन सबका संबंध एक से अधिक सिंचाई सुविधा उपलब्ध होने पर है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, लाखों करोड़ों पुरुषों एवं स्त्री श्रमिकों में जो वास्तव में काम करते हैं, परस्पर हिस्सेदारी एवं सहयोगपूर्ण निष्पादन की भावना भर देते हैं। तो इसका उत्तर है बी, सामुदायिक विकास से। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर।
तो अगला प्रश्न है, भारत में कृषि विकास गति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी कारण है? तो इसका उत्तर है ए, ग्रामीण निर्धनता। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। ग्रामीण निर्धनता कृषकों को कृषि में उन्नत तकनीक के निवेश को हतोत्साहित करती है। कृषिरत अधिकांश भारतीय जनता शहरों के बजाय गांवों में निवास करती है, अतः शहरी निर्धनता का कृषि विकास पर प्रभाव अल्प या नगण्य है, जबकि शहर से गांवों की ओर पलायन सर्वथा सत्य है, सॉरी असत्य है। अतः अभिष्ट उत्तर विकल्प ए है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत की काली मिट्टी उत्पादन के लिए बहुत उपयुक्त होती है। तो इसका उत्तर है एक, कपास की फसल के लिए। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। कृषि की फसल के लिए सर्वोत्तम मिट्टी काली मिट्टी है, जो भारत के गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब तथा आंध्र प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, कृषि उत्पादन में काष्ठ के हलों के स्थान पर इस्पात के हलों का उपयोग निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो इसका उत्तर है बी, पूंजी बढ़ाने वाली प्रौद्योगिकीय प्रगति की। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। प्रौद्योगिकीय प्रगति दो प्रकार की होती है, पहला है श्रम बढ़ाने वाली प्रौद्योगिकीय प्रगति तथा दूसरा है पूंजी बढ़ाने वाली प्रौद्योगिकीय प्रगति। कृषि उत्पादन में काष्ठ के हलों के स्थान पर इस्पात के हलों का उपयोग पूंजी बढ़ाने वाली प्रौद्योगिकीय प्रगति को इंगित करता है। उन्नत पूंजी संवर्धन प्रगति मौजूदा पूंजीगत वस्तुओं के अति उत्पादक उपयोग पर बल देता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत के सकल घरेलू उत्पादन में कृषि एवं उससे संबंधित प्रक्षेत्र का अंश है कितना? तो इसका उत्तर है डी, अर्थात पंद्रह प्रतिशत। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, ये प्रश्न काल के दौरान था इसलिए अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय आय में कृषि का योगदान है लगभग, तो ये भी काफ़ी पुराना प्रश्न हो चुका है। तो आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं।